नमस्कार, आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर स्वागत है। आज हम बात करेंगे मानसिक स्वास्थ्य के बारे में और इसकी जानकारी देने के लिए हमारे साथ हैं डॉक्टर BhavyaKhurana. डॉक्टर साहब, सबसे पहले हम आपका हमारे YouTube चैनल पर स्वागत है। डॉक्टर साहब, हम जानना चाहेंगे मानसिक स्वास्थ्य क्या है और इसका शरीर पर क्या प्रभाव पड़ता है?
धन्यवाद। जी। देखिए, जिस तरह हम अपने शारीरिक स्वास्थ्य का ध्यान रखते हैं कि हम क्या खा रहे हैं, कब खा रहे हैं, कितना खा रहे हैं, उसी प्रकार हमारे लिए बहुत ज़रूरी है कि हम अपने मानसिक स्वास्थ्य का ध्यान रखें। पर ज़्यादातर लोग अपने मानसिक स्वास्थ्य का ध्यान ही नहीं रखते, उस फैक्टर को निगलेक्ट कर देते हैं। तो हमारे मन के ना तीन एस्पेक्ट्स होते हैं, सत्व, रज और तम।
जी।
ये तीनों हमारे मन में होते हैं, पर कौन सा प्रधान है इसके बेसिस पर हमारी मनोस्थिति पता चलती है। अगर जैसे कि हमारे मन जो है वो सत्व प्रधान है तो मन बहुत ही शुद्ध शांत रहेगा। अगर कोई डिफिकल्ट परिस्थिति आती है तो उसमें भी वो काम रहता है, स्टेबल रहता है काफी, मतलब इमोशनली स्टेबल होते हैं ये लोग।
जी।
अगर राजसिक प्रधान है मन तो उसके अंदर अग्रेशन बहुत होगा, गुस्सा आएगा, ईगो इश्यूज होंगे, ईर्ष्या का भाव होना, जेलसी होना, ये सब हम राजसिक मन में देखते हैं। लड़ाई झगड़े भी इस वजह से होते हैं इन केसेस में।
जी।
और जो तामसिक मनो मन की प्रवृत्ति होती है अगर, तो फिर उसके अंदर लोग बहुत आलसी होते हैं, उनका कुछ भी करने का मन नहीं करता है, वो कोशिश करते हैं कि किस तरह हम ये काम ना करें, तो वो बहाने बनाते हैं काम नहीं करने के लिए।
जी।
हमारा जो मन होता है वो जैसे हमने डिस्कस करा सत्व प्रधान होना चाहिए।
जी।
तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए, हमें जो हम इंफॉर्मेशन कंज्यूम करते हैं ना, हमें उसका बहुत ध्यान रखना चाहिए कि हम क्या सुन रहे हैं, क्या पढ़ रहे हैं, क्या देख रहे हैं, क्योंकि इन चीज़ों का हमारी मनोस्थिति पर डायरेक्ट असर पड़ता है।
जी। जी।
इसलिए हमें अच्छी चीज़ों का अध्ययन करना चाहिए, अच्छी चीज़ें पढ़नी चाहिए, सुननी चाहिए, जिससे हमारी माइंड में ज़्यादातर नेगेटिविटी ज़्यादा क्रिएट ना हो।
जी।
उसके अलावा हम जिस तरह की डाइट कंज्यूम कर रहे हैं, हम क्या खा रहे हैं, कैसा आहार खा रहे हैं, वो सात्विक होना चाहिए।
जी।
ज़्यादा नॉन वेज, ज़्यादा अल्कोहल कंज्यूम करना, ये तामसिक आहार हो जाता है, इसका हमारी मनोस्थिति पर अच्छा इम्पैक्ट नहीं होता है।
जी।
इसके अलावा भी हमारी रूटीन, हमारा जो एनवायरनमेंट है, ये भी हमारी मनोस्थिति पर बहुत प्रभावित डालता है।
जी।
और जैसे कि आपने पूछा कि ये क्यों महत्वपूर्ण है, तो जिस प्रकार हम अपने शरीर का ध्यान रखते हैं, हमें अपने मन का ध्यान भी रखना चाहिए, क्योंकि जितना भी काम हो रहा है वो हमारे मन की वजह से ही हो रहा है।
बिल्कुल। जी।
अगर हमारा मन स्टेबल सिचुएशन में नहीं है तो फिर हम अपना काम भी अच्छी तरह से नहीं कर पाएंगे।
जी।
जी लक्ष्मी जी।
हाँ, डॉक्टर साहब, जैसा कि कोविड नाइन्टीन के उस समय पे इतना तनाव लोगों में था और वही परिस्थिति अभी भी बनी हुई है, तो डॉक्टर साहब उस तनाव में लोगों को कैसे अपने से तनाव मुक्त रखें, किस तरह से अपना मन लगाएं, उसके बारे में हम आपसे थोड़ी जानकारी लेना चाहेंगे।
जी जी। देखिए, सामान्यतः अभी लोग अपने मन की स्थिति का ज्यादातर ध्यान रखते नहीं हैं।
जी।
तो हमने देखा जब COVID जैसी सिचुएशन आई जो डिफिकल्ट थी, तो उसमें बहुत लोगों का तनाव या एंजाइटी डिसऑर्डर्स या डिप्रेशन बढ़ा है।
जी।
तो इसका जो प्रमुख कारण है वो ये है कि लोगों को समझ नहीं आ रहा था वो क्या करे, अनसर्टेनिटी थी बहुत ज्यादा कि आगे क्या होने वाला है।
जी।
मतलब जैसे अभी COVID है तो आगे क्या होगा, अभी हम डेल्टा वेरिएंट की बात कर रहे हैं, अभी हम ओमिक्रॉन की बात कर रहे हैं, कभी कोई वेरिएंट कभी कोई वेरिएंट, तो आगे क्या होगा, सभी चीजें सामान्य रूप से हो जाएंगी या नहीं, या फिर लोगों को अपनी जॉब की टेंशन है, बच्चों को पढ़ाई की टेंशन है, तो इन चीजों के बारे में सोच सोच के सोच सोच के बहुत ज्यादा तनाव क्रिएट हो जाता है।
जी। जी।
और हम देखते हैं तनाव की वजह से लोगों में गुस्सा भी ज्यादा आता है, फिर चिड़चिड़ापन रहता है, कई लोगों के रिलेशनशिप इश्यूज भी हो जाते हैं।
बिल्कुल।
तो फिर इस समय तनाव आता जाता रहता है। पर अगर ये तनाव आपको बहुत ज्यादा अधिक हो रहा है और लंबे समय तक रह रहा है तो वो एंजाइटी डिसऑर्डर हो सकता है।
जी।
उसके अंदर आपको बहुत ज्यादा घबराहट रहती है पेशेंट को, उसको पसीने आने लग जाते हैं, हाथ कांपने लग जाते हैं, पेशेंट बोलता है कि उसका दिमाग निरंतर चलता रहता है, मतलब रुकता ही नहीं है, शांत ही नहीं होता है। तो ऐसे symptoms एंजाइटी डिसऑर्डर्स के भी मिलते हैं और ये केसेस COVID के समय बहुत बड़े हैं।
जी। जी। जी।
जी जी लक्ष्मी जी।
डॉक्टर साहब आपसे जानना चाहेंगे तनाव और डिप्रेशन में क्या फर्क है, इन दोनों में अंतर क्या होता है?
जी, डिप्रेशन जिसको मनो अवसाद भी कहते हैं हम, तो उसके अंदर क्या होता है, तामसिक गुण बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, तो इस वजह से नेगेटिविटी बहुत क्रिएट हो जाती है।
जी। जी।
उसके लक्षण इस प्रकार है कि मन ना बहुत ज्यादा उदास उदास सा रहता है पेशेंट का।
जी।
मतलब ज्यादातर लोगों के साथ क्या होता है कि कोई अच्छी बात आई, कोई खुशी की बात आई तो लोग खुश हो जाते हैं, पर जो लोग डिप्रेशन में होते हैं ना, अगर कोई अच्छी बात भी आती है तब भी उनका मन अच्छा नहीं होता है, वो तब भी उदास ही रहते हैं।
जी। जी।
दूसरा, उनका किसी भी चीज में मन नहीं लगता, जैसे भी जिन चीजों में उनको रुचि भी है, जैसे किसी को टीवी देखना पसंद है, किसी को खेलना कूदना पसंद है, किसी को घूमना फिरना पसंद है, किसी को वेब सीरीज देखना पसंद है, उस इंसान का जिस चीज में उसकी रुचि है उसमें भी रुचि ना होना।
जी। जी।
उसके अलावा भूख कम लगती है, जिस वजह से वेट कम हो जाता है कई लोगों का। किसी किसी केस में उल्टा भी होता है कि भूख ज्यादा लगती है और गेन हो जाता है।
जी।
नींद डिस्टर्ब हो जाती है लोगों की, नींद अच्छे से नहीं आती, नींद बार बार खुलती है या टूटने लग जाती है, नींद देर से आती है, नींद जल्दी खुल जाती है। लोग बोलते हैं कि सवेरे जिस समय उठते थे हम, उससे हम एक दो घंटे जल्दी ही उठ जाते हैं।
जी। जी।
इसके अलावा मन में ध्यान, कंसंट्रेशन बहुत कम हो जाता है। बच्चों का पढ़ाई में कंसंट्रेशन या आपका काम में आपका कंसंट्रेशन वो कम हो जाता है।
जी।
एनर्जी नहीं रहती बॉडी में, ऊर्जा ऊर्जा की कमी हो जाती है, कोई काम करने का मन ही नहीं करेगा।
जी।
और सब, और इसमें एक और चीज होती है, आत्मग्लानि बहुत रहती है पेशेंट को। पेशेंट को लगता है अगर कुछ भी गलत हो रहा है तो वो उसकी वजह से हो रहा है, वो सारी चीजों का कसूरवार जो है अपने आप को ठहराता है और सुसाइडल थॉट्स भी आती है।
जी। जी।
तो ये सारे लक्षण जैसे डिप्रेशन में मिलते हैं हमें।
जी।
जी लक्ष्मी जी।
तो डॉक्टर साहब, अगर किसी को डिप्रेशन हुआ है, आज जैसे आपने बताया तनाव तो जैसे आता है जाता है, ये चलता रहता है, लेकिन डिप्रेशन बहुत लंबे टाइम तक रहता है। अगर मैम किसी को डिप्रेशन काफी समय से है और वो नहीं समझ पा रहा है कि उसको ऐसा क्यों हो रहा है, अगर उसको डिप्रेशन हुआ है तो क्या मैम इसकी दवाइयाँ, मेडिसिन दी जाती हैं, किस तरीके से इनका इलाज किया जाता है?
जी, अगर जैसे मैंने जो डिप्रेशन के लक्षण बताए, अगर आपको वो दो हफ्ते या उससे ज़्यादा है तो आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए और कंसल्टेशन पे ही दवाई लेनी चाहिए। और अगर आपको जैसे तनाव है या अगर आप डिप्रेशन है और दवाई ले भी रहे हैं, इसके अलावा आपको जो चीज़ें हैं उनका ध्यान रखना चाहिए।
जी। जी।
जैसे कि आपको मेडिटेशन करनी चाहिए, रोज़ सुबह उठ के धीरे धीरे उसको अपने रूटीन का पार्ट बनाइए, दस मिनट कीजिए, पंद्रह मिनट कीजिए, फिर धीरे धीरे उसका ड्यूरेशन बढ़ाइए।
जी। जी। जी।
योगाभ्यास कीजिए, प्राणायाम कीजिए, डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस कीजिए। और इसके अलावा मैं एक और चीज़ बोलूँगी कि आप सुबह उठते ही या सोने से पहले न्यूज़ मत देखें, क्योंकि क्या है, बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी है अभी, आपको सारी बातें पता है पर पूरा दिन आप उसी चीज़ के बारे में सुन सुन के सुन सुन के अपनी नेगेटिविटी को और बढ़ा रहे हैं।
जी। ओके।
तो उठते ही न्यूज़ या फिर सोने से पहले न्यूज़ मत देखिए, बार बार उस चीज़ के बारे में मत पढ़िए, उससे आपका दिमाग और ज़्यादा तनाव में रहेगा।
जी बिल्कुल। जी। जी।
अपने आपस में लोगों से बातें कीजिए, अपने घर वालों से बातें कीजिए, अच्छी बातें कीजिए, उससे आपका तनाव कम आएगा।
जी।
अगर आपको फिर काउंसलिंग की ज़रूरत है तो काउंसलिंग सेशंस लीजिए और मेडिसिन लीजिए।
जी। जी। जी।
जी लक्ष्मी जी।
डॉक्टर साहब, अगर किसी के घर में किसी व्यक्ति को डिप्रेशन हुआ है तो उस समय उस जो परिवार के व्यक्ति होते हैं उसके साथ उसका व्यवहार कैसा होना चाहिए, या आसपास के जो सोसाइटी है उसके प्रति उसका व्यवहार कैसा होना चाहिए?
जी, अगर किसी के घर में किसी को डिप्रेशन है या stress में रहते हैं जैसे अब काफी लोग, तो पहले तो आप उनसे बात कीजिए, उनका मनोबल बढ़ाइए, उनको समझाइए कि आप उनके साथ हैं, क्योंकि उन, इससे उनका मनोबल बढ़ेगा।
जी। जी।
दूसरी बात, मैं बच्चों के केसेस में स्पेसिफिकली बोलना चाहूंगी, आजकल बहुत ज्यादा बच्चों को stress या डिप्रेशन होने लग गया है।
जी। जी बिल्कुल।
उसका एक तो प्रमुख कारण है सोशल मीडिया, कि सोशल मीडिया पे बच्चे कुछ देखते हैं और अपनी लाइफ को कंटिन्यूअसली उससे कंपेयर करते रहते हैं, जिससे उसका उनका stress बहुत बढ़ता है।
जी। जी। जी।
दूसरा, बच्चों के केस में पढ़ाई की टेंशन होती है। अभी स्कूल जैसे अगर बंद है या कॉलेजेस बंद है तो पढ़ाई मैनेज नहीं हो पाती है।
जी।
तीसरा, पेरेंट्स की तरफ से भी कहीं लोगों को बहुत ज्यादा बच्चों को प्रेशर रहता है।
जी।
जरूरी नहीं है कि पेरेंट्स डाल भी रहे हो, पर बच्चों को लगता है।
जी।
तो इस केस में मैं पेरेंट्स से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि आप थोड़ा उनसे बात कीजिए ताकि बच्चे आपसे खुलकर बात कर पाएँ।
जी।
कई बार ये होता है कि बच्चों के डर में, मन में ये डर रहता है कि पता नहीं हम पेरेंट्स से बात करेंगे तो कैसे रिएक्ट कर देंगे वो पेरेंट्स।
जी, बिल्कुल। जी।
तो पेरेंट्स का रिएक्शन बहुत मैटर कर, करता है। तो पेरेंट्स को ये ध्यान रखना चाहिए कि वो किस तरह बच्चों से बात कर रहे हैं या किस तरह उन्हें समझा रहे हैं।
जी।
समझाना ज़रूरी है, पर जो तरीका है समझाने का वो भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
वो सही होना चाहिए। जी, सही होना चाहिए।
जी बिल्कुल जी।
जी।
आप व्हाट्सएप पे जो भी इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं या सोशल मीडिया पे जो भी इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं उसको आप वेरीफाई कीजिए, देखिए वो ऑथेंटिक है या नहीं है।
जी।
बार बार सेम चीज या फिर गलत चीजें स्पेसिफिकली शेयर, जी जी बहुत गलत चीजें वो शेयर करते रहते हैं व्हाट्सएप पे, लोग पढ़ते रहते हैं और टेंशन बढ़ती रहती है उनकी।
कुछ गलत, जी बिल्कुल, बिल्कुल। जी।
तो इसे ऐसी चीजों को ना करें, गलत चीजों को तो स्पेसिफिकली ना भेजें, आप व्हाट्सएप शेयर ना करें।
जी।
और जो लोग रिकवर हो चुके हैं COVID से, मैं उनको बोलूंगी कि आपकी अगर फैमिली में, फ्रेंड्स में, नेबर्स में अगर कोई COVID पॉजिटिव होता है तो आप उनसे बात कीजिए और उनका मनोबल बढ़ाइए, क्योंकि जिन लोगों को हो जाता है वो उनको लगता है कि वो बहुत अकेले हैं, उनका मनोशक्ति जो है, मनोस्थिति जो है वो बहुत कमजोर हो जाती है।
जी। जी।
तो वो लोग अकेले नहीं है, सब आपके साथ है, आप अपनी हिम्मत बढ़ाइए, बस मैं यही कहना चाहूंगी। जी लक्ष्मी जी।
जी। हाँ, जैसा आपने डॉक्टर साहब बताया कि अगर किसी को डिप्रेशन है तो उसके परिवार वालों के साथ उनको अच्छे से व्यवहार करना चाहिए और उनके साथ उनको ये एहसास दिलाना चाहिए कि हम उनके साथ हैं। अक्सर डॉक्टर साहब देखा जाता है जैसे उम्र बढ़ती है, जैसे 60 या कई लोगों में देखा जाता है 70-80 के आसपास उनको नेचुरली कुछ प्रॉब्लम होने लगती है माइंड में, उसको हम क्या कहेंगे, तनाव कहेंगे या डिप्रेशन कहेंगे?
जी। जी, वो तो हम लक्षणों के बेसिस पर ही बता पाएंगे, क्योंकि तनाव उम्र के साथ भी बढ़ता है।
जी।
डिप्रेशन जो है वो जो मैंने लक्षण बताए हैं, अगर वो लक्षण आ रहे हैं और वो दो हफ्ते से ज्यादा है तो वो डिप्रेशन है। कई बार क्या होता है कि बड़े लोगों में तनाव इस वजह से होता है क्योंकि उनकी जो बच्चे हैं, उनकी फैमिली है, बच्चे आजकल बहुत बिजी है, बहुत ज्यादा हाई पेस लाइफ हो गई है, तो कोई उनको समय नहीं दे पाता है, उनको बहुत अकेलापन रहता है और उनको लगता है कि उनकी लाइफ में कोई मीनिंग नहीं है, मीनिंगलेस लाइफ लगती है कि क्या करें ऐसी जिंदगी का।
जी। बिल्कुल। जी। जी।
तो इस वजह से उनके दिमाग में नेगेटिविटी हो जाती है।
जी।
अगर यही इसी तरह अगर बच्चे थोड़ा सा दिन का टाइम अपने पेरेंट्स को दें, उनसे बातें करें, तो उन वो तनाव में या उदासी में ज्यादातर नहीं जाएंगे। और डिप्रेशन के जेनेटिक फैक्टर्स भी होते हैं कि अगर किसी को घर में है तो उनके बच्चों को डिप्रेशन होने के चांसेस होता है।
जी।
और मैं एक और बात बताना चाहूंगी यहाँ पर कि कई बार ऐसा होता है कि डिप्रेशन जरूरी नहीं है कि कोई बड़ी चीज हुई हो तभी डिप्रेशन हो, कुछ-कुछ ऐसे मरीज भी होते हैं जिनकी लाइफ में सब सही है फिर भी डिप्रेशन हो जाता है, तो ऐसे भी केसेस आते हैं।
जी। जी। जी।
जी लक्ष्मी जी।
जी। डॉक्टर साहब, अगर किसी को डिप्रेशन हुआ है तो उसके लिए आप उनको किस तरीके के डायग्नोज कराती हैं या किस तरह से उनसे बातचीत करके उनका हल आप करती हैं, इसके बारे में हम थोड़ा आपसे जानना चाहेंगे।
जी, अगर किसी को डिप्रेशन है या तनाव है जो कि वो नहीं हैंडल कर पा रहे हैं, तो उनको कंसल्टेशन लेनी चाहिए। बेशक वो किसी भी डॉक्टर से कंसल्टेशन ले, काउंसलिंग सेशंस ले, बात करे, उनकी दवाइयाँ चलती है, दवाइयों का ड्यूरेशन रहता है डिप्रेशन के केस में छः महीने के अराउंड या उससे थोड़ा ज़्यादा चलती है दवाइयाँ, और उनके ऊपर भी डिपेंड करेगा, उनकी रिकवरी के भी डिपेंड करेगा।
जी। जी। जी।
डिप्रेशन कई बा-, कई बार ये होता है कि डिप्रेशन जिनको हुआ होता है उनको फिर से हो जाता है, उसे रिलैप्स बोलते हैं डिप्रेशन का। तो उस हिसाब से हम फिर दवाइयाँ उनकी देखते हैं।
जी। जी।
जी जी लक्ष्मी जी।
डॉक्टर साहब, जैसे किसी के डिप्रेशन की दवाई चल रही है और उनको महीने, उन्होंने महीने दो महीने तक का उसका कोर्स लिया और वो अपने को ठीक महसूस करते हैं, फिर कहते हैं नहीं ठीक है मुझे दवाई की जरूरत नहीं है, तो किस तरीके से उनको दवाई क्या एक दो महीने के बाद उनको बंद कर देनी चाहिए या इसका कोई कोर्स होता है उसको पूरा करना चाहिए, हम आपसे जानना चाहेंगे।
जी, अगर आप कोई मनोस्थिति के लिए जो भी दवाइयाँ ले रहे हैं डिप्रेशन के लिए या जो भी, उसका एक प्रॉपर कोर्स होता है, आप अपने आप दवाई नहीं बंद कर सकते।
जी।
दवाई का डोज कम होके फिर हम धीरे-धीरे बंद करते हैं। एकदम से अगर हम दवाई बंद कर देते हैं तो उसके नेगेटिव इम्पैक्ट्स आने की संभावनाएं ज़्यादा रहती है और डिप्रेशन फिर से होने की संभावनाएं ज़्यादा रहती है।
जी। जी।
तो अगर आपको दवाई बंद भी करनी है या कम भी करनी है तो वो आपके डॉक्टर करेंगे, आप खुद नहीं कर सकते, नहीं तो उसके नेगेटिव इम्प्लीकेशंस रहते हैं।
जी। जी।
जी जी लक्ष्मी जी।
डॉक्टर साहब, अक्सर देखा जाता है अगर किसी के आसपास किसी को डिप्रेशन की प्रॉब्लम हो गई है तो वो अपने को ऐसे हीन भावना में समझ लेते हैं कि पता नहीं इसको क्या ऐसी प्रॉब्लम हो गई है जो इसको दवाई की भी जरूरत पड़ गई। आप उसके लिए क्या संदेश देना चाहेंगे कि ऐसे व्यक्ति को अपने से उदास ना समझें, मतलब अपने को इस तरीके का, ठीक है डिप्रेशन किसी के हाथ में नहीं, कभी भी हो, किसी को भी हो सकता है, लेकिन तो मैम आप उसके लिए क्या एक संदेश देना चाहेंगे कि ऐसे लोगों के प्रति हम आपसे जानना चाहते हैं?
जी, जी, जी। जी देखिए, जैसे शरीर में बीमारियां होती है, हम उसका अच्छे से इलाज करते हैं, फिर उसका ध्यान रखते हैं, वो ठीक हो जाती है।
जी।
उसी प्रकार मन है, मन में मन को भी, मन भी, मनोस्थिति भी हिल जाती है, लोगों की खराब हो जाती है।
जी।
कोई चीज हो सकती है जिस वजह से मनोस्थिति पर ऐसा इम्पैक्ट पड़ता है, जिस वजह से मनोस्थिति सही नहीं रहती है।
जी।
तो इस केसेस में घबराने की कोई जरूरत नहीं है, आपको झिझकने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि ये ठीक है।
जी।
काफी लोगों को ये दिक्कत होती है, आपको आके ये बोलना चाहिए, डॉक्टर से उसकी दवा लेनी चाहिए।
जी।
इसमें कोई गलत भाव नहीं है, ना ही आपको कुछ हीन भावना आनी चाहिए, क्योंकि आप बीमार हैं, आप दवा लेंगे, आप अपना ध्यान रखेंगे, आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। पर अगर आप ऐसे ही करते रहेंगे कि नहीं मैं क्या दवा लूं या लोग क्या सोचेंगे, तो इससे कुछ नहीं होगा, क्योंकि आजकल काफी लोगों को ये दिक्कतें आ रही हैं।
जी। जी।
आप आप जाइए डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए, ऑनलाइन कंसल्टेशन लीजिए या तो, और फिर धीरे-धीरे दवा शुरू कीजिए और अपने आप को स्वस्थ महसूस करेंगे आप।
जी। जी।
जी जी लक्ष्मी जी।
डॉक्टर साहब, जैसे कोविड नाइन्टीन जब से कहते लगातार ये समस्या चल रही आ रही है, इसमें तनाव जाहिर है हर फैमिली में हर व्यक्ति को है, वो एक दूसरे के लिए अपने परिवार के लिए डरता ही है कि हम बाहर जा रहे हैं कहीं, हम तो कह सकते हैं कि ये तनाव कह लीजिए आप या डिप्रेशन, ये तो देखा जाता है मोस्टली हर व्यक्ति में देखा ही जा रहा है इन दिनों।
जी। जी।
जी।
तो हम किस तरह से मैम अपने को डिप्रेशन या तनाव से कैसे हम घर में एक्टिविटी ऐसे कैसे हम अपने को ठीक रखें, आप थोड़ा हमें इसकी जानकारी दें।
जी। जी। देखिए, आप तो पहले घबराइए मत, मैं ये बोलूँगी, अगर आपकी फैमिली मेंबर्स में फॉर एग्जांपल किसी को COVID के symptoms आ रहे हैं, किसी को खांसी है, बुखार है, सांस लेने में दिक्कत है, शरीर में दर्द हो रही है, जोड़ों में दर्द है आदि, तो फिर आप डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए, अपना टेस्ट करवाइए, आरएटी टेस्ट करवाइए, आरटीपीसीआर टेस्ट करवाइए और डॉक्टर को दिखाइए और समय पर दवा शुरू कीजिए।
जी। जी। जी।
इसके अलावा अगर आपको symptoms नहीं भी है फिर भी घबराहट होती है, तनाव होता है बार-बार आंकड़े देख-देख के या वही नेगेटिव इंफॉर्मेशन बार-बार कंज्यूम कर करके, तो फिर आप थोड़ा अपने आप को शांत करें, अच्छी चीजें सुने, मेडिटेशन करें।
जी। जी।
मेडिटेशन जैसे मैंने पहले बताया, मेडिटेशन को अपना पार्ट बनाए लाइफ का, और प्राणायाम करें, अच्छा आहार करें और रूटीन में रहें आप।
जी।
आपकी रूटीन बहुत मैटर करेगी। अगर आप रूटीन में नहीं रह रहे हैं तो फिर आपका किसी भी चीज में ध्यान या मन नहीं लगेगा।
जी।
और अपने लोगों से, अपने आसपास लोगों से बातें करें, अपने डर, जिस चीज का आपको डर है या जो चीज आपको परेशान करी है उसके बारे में बात करें और उसका समाधान निकालने की कोशिश करें, क्योंकि ये वाली चीज आजकल सभी को हो रही है कि डर लग रहा है, कुछ समझ नहीं आ रहा है, तो इस सिचुएशन में सभी अभी है ऐसे, तो आपको डरने की जरूरत नहीं है, सब आपके साथ है, अपनी हिम्मत बनाए रखें।
जी। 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 जी।
जी लक्ष्मी जी।
डॉक्टर साहब, अगर किसी व्यक्ति को डिप्रेशन है और उसकी दवाएँ चल रही है, उसको आहार कैसे देना चाहिए?
तो जैसे कि मैंने बोला कि आपको अच्छा आहार, सात्विक आहार, पौष्टिक आहार का ही सेवन करना है। घर के बना हुआ आप अच्छा खाना खाइए, बाहर का जंक फूड, अल्कोहल का कंजम्पशन स्पेसिफिकली मैं बोलूंगी, अल्कोहल जो लेते हैं उनको डिप्रेशन होने के चांसेस ज्यादा रहते हैं।
जी।
और अल्कोहल और डिप्रेशन अगर साथ-साथ है किसी पेशेंट को, कि कोई पेशेंट को डिप्रेशन भी है और वो अल्कोहल भी लेता है, तो उसके लिए दिक्कतें ज्यादा होती है।
जी।
तो इस चीज का हमें ध्यान रखना चाहिए।
जी।
तो अल्कोहल का कंजम्पशन और ज्यादा तामसिक आहार का खाना, ज्यादा नॉनवेज वगैरह लेना या ज्यादा जंक फूड वगैरह लेना, इस सबको नहीं करना चाहिए हमें।
जी।
और जैसे कई लोगों को भूख नहीं लगती है या मन नहीं करता खाने का, तो आप खाइए, थोड़ा सा खाइए और समय पर खाइए, ये आपके लिए जरूरी है।
जी। अगर किसी व्यक्ति को तनाव है और वो आयुर्वेदा से दवाई ले सकता है, क्या आयुर्वेदा में इसका ट्रीटमेंट संभव है?
जी जी, अगर किसी को तनाव है तो हम उस केसेस में उनको आयुर्वेदिक दवा देते हैं और उससे काफी अच्छे रिजल्ट्स आते हैं पेशेंट में।
जी। जी।
पेशेंट की क्या मनोस्थिति है, उसे कितने समय से है, वो किस दवा पे चल रहा है, उस बेसिस पे हम उनका पूरा ट्रीटमेंट प्रोसीजर प्लान करते हैं।
जी।
अगर पेशेंट को काउंसलिंग की जरूरत है तो फिर काउंसलिंग सेशंस भी होते हैं पेशेंट के, और फर्दर उनका ट्रीटमेंट हम डिसाइड करते हैं।
जी। जी।
और अगर आपको तनाव है तो आप आयुर्वेदिक दवा लीजिए, आपको डेफिनेटली आराम मिलेगा।
जी। जी।
जी लक्ष्मी जी।
डॉक्टर साहब, जैसे आपने हमें तनाव और डिप्रेशन में दोनों में क्या फ़र्क है और उसके किस तरीके से उसको हल किया जा सकता है, इसके बारे में आपने हमें महत्वपूर्ण जानकारी दी। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार डॉक्टर।
धन्यवाद लक्ष्मी जी।